बनाए एक लौकी से पूरे दो किलो पनीर। अब बाज़ार से कभी मत लाना, बिना किसी खर्चे के अपने घर पे बनाए। तो hello everyone, welcome to Love kitchen. आज हम बना रहे हैं लौकी से पनीर। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने बिल्कुल सही सुना। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ एक लौकी और बन जाएंगे हमारे पनीर। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक मीडियम साइज का लौकी ले लिया है, करीब यहाँ पे आधा किलो जितना होंगे। लौकी को सबसे पहले हम छील लेंगे। छिलका निकालने के बाद हमने धुल लिया है, बीचों बीच से काटा है। इसके बीज एकदम नरम है तो बीज भी हम यूज़ कर लेंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो सारे लौकी को ही इसी तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और ले लेंगे एक प्लेट में। जो आधा पार्ट बाकी है उसे भी सेम तरीके से काट लेते हैं। लौकी को पहले ही धुल लेना है, दोबारा इसे काटने के बाद धुलना नहीं है क्योंकि लौकी में से खुद ही बहुत ज़्यादा पानी छोड़ते हैं। मिक्सर जार में हमने हाफ लौकी को डाला है। अब इसे बारीक पीस लेना है। ये देखिए अच्छा सा प्यूरी तैयार हुआ है। इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। एक बोल लिया है, उसमें डाल दे रही हूँ एक कटोरी मैदा। मीडियम साइज के कप के एक कप ले सकते हो। नमक ले लिया है स्वाद अनुसार और जिस मेज़रमेंट से हमने मैदा लिया है उसी सेम क्वांटिटी में हमें ले लेना है दूध। यानी कि बिल्कुल सिंपल है, जिस बर्तन से हमने मैदा लिया है उसी बर्तन को नापते हुए हमें दूध भी ले लेना है एक कप जितना, जिससे पनीर का स्वाद बहुत अच्छा आएंगे। अब पेस्ट किया हुआ लौकी हमने डाला और जो बाकी का भी है लौकी उसे भी हमने पीस लिया है। लौकी पीसने के बाद कुछ देर रखते ही कलर चेंज होने लगते हैं। अब देखिए थोड़ा सा हमने बचा के रखा है, पाँच से छः बड़े चम्मच जितना, जो हम ग्रेवी में डालने वाले हैं। अब ये एक बार मिक्स्ड कर लिया है, इसमें मैदा थोड़ा सा हम और ऐड करेंगे, यानी कि दो कप जितना मैदा ऐड करेंगे। आधा किलो यहाँ पे लौकी है उस हिसाब से। या फिर आप अगर कटोरी के नाप से ही दे रहे हो लौकी तो यहाँ पे छः कटोरी जितना लौकी डालेंगे और उसमें दो कप जितना मैदा डालना है। मैंने यहाँ पे लिक्विड दूध का यूज़ किया है, आप अगर पाउडर दूध डालना चाहते हो तो वो भी डाल सकते हो। उससे क्या होंगे, ये पतले टाइप के नहीं बनेंगे। बिना पानी का ही मिक्स्ड कर लीजिए तो जल्दी से ये सेट हो जाएंगे। एक स्टील का प्लेट लिया है, उसमें रिफाइंड ऑयल लगा लिया है जिससे कि बिल्कुल भी ये नीचे से ना चिपके। तो हमने जो लौकी का बैटर तैयार कर लिया है वो अब डाल देंगे इस तरीके से प्लेट के ऊपर और हल्के से चम्मच से इस तरीके से ऊपर से फिनिशिंग में बराबर कर देंगे, जिससे कि पनीर के जो पीसेस बने वो बिल्कुल भी टेढ़े मेढ़े ना तैयार हो। हल्का सा टैप करेंगे जिससे कि नीचे से भी गड्ढे छेद वगैरह ना बने पनीर में। एक कढ़ाई में हमने डाला है दो ग्लास जितना पानी।
एक स्टैंड रख दिया है। स्टैंड ना हो तो आप छोटे से कोई भी कटोरी रख सकते हो। उसके ऊपर इस तरीके से प्लेट को हमने बिठा दिया है। कोई भी बर्तन से ढक देंगे और इस तरीके से फुल फ्लेम में हम 20 मिनट जितना पका लेंगे। अगर कोई भी चीज़ उबालना हो या नहीं की, जैसे कि आलू हुआ, दाल हुआ, वो भी आप इस तरीके से कढ़ाई में डाल सकते हो। 20 मिनट बाद मैंने ऑफ़ कर दिया है। इस तरीके से उंगली से चेक करेंगे। देखिए उंगली में बिल्कुल भी चिपका नहीं है, बीचों बीच भी उंगली रख के हमने देखा है, मतलब ये सेट हो चुके हैं। कढ़ाई से निकाल के थोड़े से नॉर्मल टेम्परेचर में आने देंगे। तब तक मसाला तैयार कर लेंगे। चार मीडियम साइज़ के टमाटर, बड़े साइज़ का दो प्याज लिया है, लहसुन के कलियाँ अठारह से बीस ले लिया है, अदरक लिया है एक इंच, स्वाद अनुसार ले लिया है मिर्च। बस इसमें और कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। अब मसाला को पीस लेंगे। तो मसाला हमारा पीसना हो चुके हैं। तो तब तक जो हम पनीर तैयार किए थे वो भी अब थोड़ा सा नॉर्मल हो गए हैं। नाइफ में हमने रिफाइंड ऑयल लगा लिया है। इस तरीके से पीसेस में कट करेंगे। अभी आपके दिमाग में ज़रूर ये सवाल आए होंगे कि ये कौन सा पनीर के जैसा दिख रहे हैं, ये तो बिल्कुल ही अलग दिख रहे हैं, पनीर के जैसा नहीं लग रहे हैं। तो इस जो आपके मन में ख्याल चल रहा है ना, इसका उत्तर भी मैं ही देती हूँ। आजकल बहुत ही ट्रेंडिंग में चल रहे थे ये रेसिपी कि लौकी से बनाए बहुत सारा पनीर। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी ट्राई करूँ और आपको बिल्कुल हकीकत मैं इसमें दिखाऊं। फ्रेंड्स, लौकी से पनीर तो कभी बन ही नहीं सकते हैं ना, लेकिन लौकी के अलग तरीके की सब्जी ज़रूर बनाए जा सकते हैं जिसे देखने में थोड़ा बहुत पनीर जैसा लग रहे हैं। तो एक कढ़ाई में सरसों का तेल गरम करके थोड़े से खड़े मसाला डाल दिया है, जिसमें जीरा, धनिया, दालचीनी, लौंग ये सब डाल दिया है। दो तेज़पत्ती भी डाला है और जो मसाला हमने पेस्ट कर लिया था वो मसाला भी डाल दिया है। बिल्कुल सिंपल मसाला डालेंगे जो घर पे हमेशा बनाए जाते हैं। इस मसाले को अब अच्छे से भूनेंगे। डाला है स्वाद अनुसार नमक, एक बड़े चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़े चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर मिला देंगे और तब तक भूनेंगे जब तक अच्छा सा खुशबू आके तेल ना छोड़ने लगे। तो कुछ देर भूनने के बाद इस टाइम हल्का सा तेल छोड़ा है और जो हमने थोड़ा सा पेस्ट किया हुआ लौकी बचा के रखा था वो इस वक्त हम डालेंगे। इससे ग्रेवी का थिकनेस बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे और हल्का सा लौकी के खुशबू आएंगे। लेकिन यकीन मानिए इस सब्जी को आप किसी को भी परोस देंगे ना तो कोई भी बता ही नहीं पाएंगे कि ये लौकी से बना हुआ है।
अगर आपके घर में भी ये प्रॉब्लम हो कि लौकी बनते ही किसी को भी खाना खाने का दिल नहीं करता है, तो आप इस तरीके से तब ट्राई कर सकते हो। तो ये देखिए, बात करते करते मसाला भूनना हमारा हो चुके हैं। अब इस टाइम हमने जो पीसेस बना के रखा पनीर जैसा, तो वो अब इस टाइम डालेंगे और बिल्कुल ही हल्के हाथों से मिक्स्ड करके ना दो से ढाई मिनट जितना मसाले के साथ भून लेंगे। अब डाल दे रही हूँ पानी। या यहाँ पे एक लीटर पानी हमने गरम कर लिया है, ये पानी डालेंगे। जो पीसेस है उसे थोड़ा सा अंदर से सॉफ्ट होना है और ज़्यादा, और मसाले के स्वाद जाना है, तो इसलिए पानी का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा इस टाइम रखना है। तो हाई फ्लेम में कर देना है जब तक ये पनीर के पीसेस के अंदर मसाले का स्वाद ना चला जाए और थोड़े से सॉफ्ट और ना हो जाए। इस सब्जी का ग्रेवी हम बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा गाढ़े हो जाएंगे, जैसे कि गट्टे की सब्जी वगैरह होते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा ग्रेवी का कंसिस्टेंसी हमें पतला रखना है, जैसे कि इस टाइम अभी आप देख सकते हो। लास्ट में कसूरी मेथी डाला है एक चम्मच और गरम मसाला डाल दिया है आधा चम्मच। कसूरी मेथी नहीं डालना चाहते हो तो चॉप किया हुआ धनिया की पत्ती डाल सकते हो। बस मिला देना है और आज के हमारी हमारी लौकी से बने हुए पनीर की सब्जी है बिल्कुल तैयार। तो फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो पाँच मिनट बाद अभी आप देख सकते हो ये कितना ज़्यादा गाढ़ा और हो चुके हैं। जैसे जैसे ठंडा होंगे ये गाढ़ापन और थोड़ा सा बढ़ जाएंगे। तो लीजिए इस तरीके से गर्मा गर्म परोस देंगे। रोटी चावल के साथ ज़रूर से आप ट्राई करना, बहुत ही अच्छे लगेंगे। ख़ास करके ना इस तरीके से राजस्थानी आप देखे होंगे मैदे की सब्जी, बिल्कुल उसी तरीके से टेस्ट कर रहे हैं। आप बना के ज़रूर देखना। कुछ हट के नया नया रेसिपीज़ आप अगर हमेशा ट्राई करना चाहते हो और वो हो हेल्दी और टेस्टी भी, तो Love kitchen चैनल को ज़रूर से कर लीजिएगा सब्सक्राइब। आज का रेसिपी आपको कैसा लगा है मुझे बताना कमेंट करके, और क्या आपने इस तरीके से पहले ट्राई किया है ये भी लिखना कमेंट बॉक्स में। तो फ्रेंड्स, वीडियो के अंत तक जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.